दोस्तों, आज की वीडियो आप सबके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं एम आई एस, जिसका मतलब होता है मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम। गाइस, अगर आप एक excel यूजर हो, अगर आप जॉब करते हो तो आपने एम आई एस के बारे में जरूर सुना होगा। M I S one of the important term है वाइल वर्किंग ऑन excel. लेकिन ये इतना इंपॉर्टेंट है क्यों? देखो, एम आई एस का यूज किया जाता है रिपोर्ट्स को रिप्रेजेंट करने के लिए। मान लो आपकी कंपनी का क्या एनालिटिक्स चल रहा है, क्या डेटा चल रहा है, किस तरीके से अप एंड डाउन चल रहा है, वो चीज आपको अपने सुपरवाइजर या फिर सीनियर के आगे रिप्रेजेंट करना है। तो रिप्रेजेंट तो आप एक कॉम्प्लेक्स डेटा करोगे नहीं, उसे क्या रिप्रेजेंट करोगे? उसे बाय ग्राफ रिप्रेजेंट किया जाता है, जो भी हमारे कंपनी का एनालिटिक या फिर डेटा है। तो वही चीज आप आज के इस वीडियो में सीखने वाले हो। बिल्कुल बेसिक से लेके हम अप लेवल तक जाएंगे। पहले मैं आपको बेसिक टर्म समझाऊंगा कि एम आई एस किस तरीके से हम रेडी करते हैं और किस तरीके से एक ग्राफिकल फॉर्मेट में उसे रिप्रेजेंट किया जाएगा to the seniors. So make sure कि आप इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि जाहिर सी बात है कि वीडियो थोड़ा सा लंबा होने वाला है, बट बिलीव मी गाइस, इस वीडियो को देखने के बाद आप एम आई एस के कॉन्सेप्ट को अच्छी तरह से समझ जाएंगे। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो नॉर्मली आ जाते हैं हम अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे और यहाँ पे हम दो टर्म सीखने वाले हैं। एक है सिंपल MIS report create करना, मतलब सिंपल अगर हमें किसी डेटा को रिप्रेजेंट करना है टू द सीनियर या टू द सुपरवाइजर, तो वो आप कैसे करोगे, वो काम होगा हमारा इस डेटा पे। और इसकी जगह अगर मान लो आप एक मीटिंग में हो और मीटिंग में आपको सभी ग्रुप हेड्स के सामने एक प्रॉपर डेडिकेटेड ग्राफिकल फॉर्मेट में रिपोर्ट रिप्रेजेंट करना है, तो वो हम सीखेंगे इस डेटा के बिहाफ पे। I know data मैंने थोड़ा सा सिंपल रखा है, इसीलिए रखा है ताकि आप इसे आसानी से समझ सके। सो शुरुआत करते हैं सबसे पहले हमारे सिंपल नरेशन से कि सिंपल वे में आप MIS report कैसे रिप्रेजेंट करोगे। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि यहाँ पे कुछ एम्प्लॉइज हैं, जैसे अमित हो गया, सुमित हो गया, उनके स्टेट हैं बिहार, उत्तर प्रदेश वगैरह, जहाँ पे वो काम कर रहे हैं, और ये उनके डिपार्टमेंट्स है और उस डिपार्टमेंट में उन्होंने इतनी सेल की हुई है। तो मान लो कि आपके जो सीनियर है उनको आपको एक रिपोर्ट देनी है कि हमारा बिहार में कितना सेल हो रहा है या फिर डिपार्टमेंट के बिहार पे हमारा कितना सेल हो रहा है, इन सब चीज में टोटल सेल क्या हो रहा है, तो वो सारी चीजें हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, वो चीज अभी हम समझेंगे। सबसे पहला काम आपको क्या करना है कि आपका जो ये डेटा है उसको हम सेलेक्ट करेंगे। तो जिस तरीके से आप सेलेक्ट कर सकते हो, शॉर्टकट मैंने पहले भी आपको बताया हुआ है कि कंट्रोल शिफ्ट को होल्ड करके रखना है, डाउन एरो की दबाएंगे तो डाउन तक डेटा सेलेक्ट हो जाएगा और फिर आप राइट एरो की दबाएंगे तो राइट तक डेटा सेलेक्ट हो जाएगा। ये करने के बाद आपको इंसर्ट में जाना है और सिंपल टेबल पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इसे ओके कर देना है। आपका जो ये डेटा है वो टेबल में कन्वर्ट हो जाएगा और टेबल में कन्वर्ट होने के बाद इस टेबल से रिलेटेड कई ऐसे टूल्स हैं, जैसे कि स्लाइसर हो गया, समराइज विद पाइवट टेबल हो गया, इस तरीके के जो टूल्स हैं वो आपको मिल जाते हैं। अब यहाँ पे नॉर्मली हमें टूल्स मिल चुके हैं, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इंसर्ट स्लाइसर पे क्लिक करेंगे।
अब इंसर्ट स्लाइसर क्या है, ये क्या करता है, ये आपके डेटा को बहुत ही अच्छी तरीके से फिल्टरेशन करने में आपको हेल्प करता है। कहने का मतलब कि यहाँ पे काफी सारी चीजें, डेटा तो मैंने फिर भी छोटा सा बनाया है, जहां पे आप काम करोगे वहां पे आपके पास हो सकता है हजार लोग का डेटा हो, 500 लोगों का डेटा हो, तो आप उस पूरे डेटा को एज ए रिपोर्ट में कैसे शो करोगे? तो उस जगह पे फिल्टर आपका काम आसान कर देगा। आपको जितना लिमिटेड डेटा दिखाना है आप उतना ही दिखा पाओगे। जैसे मान लीजिए मुझे डेटा को समराइज जो करना है वो करना है स्टेट और डिपार्टमेंट के बिहाफ पे, दो ही बिहाफ है कि या तो स्टेट के बिहाफ पे कितनी सेल्स हमने ग्रैब करी है या डिपार्टमेंट के बिहाफ पे। तो हम दो टाइप ऑफ फिल्ट्रेशन ले लेते हैं, एक हो गया स्टेट और एक हो गया डिपार्टमेंट, और क्या ओके। अब आपको दो स्लाइसर मिल जाएंगे, एक मिल जाएगा डिपार्टमेंट का जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो, मैं इसे थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ, और एक मिल गया हमें स्टेट के बिहाफ पे। हम इसे भी क्या कर लेंगे, थोड़ा सा छोटा कर लेंगे जितने की हमें रिक्वायरमेंट है। अब यहाँ पे इसका फायदा देखो, मान लो आपको सीनियर को आपको रिप्रेजेंट करना है कि सर ये हमारा डेटा है और हम सिर्फ और सिर्फ बिहार के सेल की बात करें, हमने बिहार पे क्लिक किया तो बिहार में अमित हर्ष राजू ने ये ये सेल्स करी है जो कि आपके सामने है, ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो। और बिहार में भी चार डिपार्टमेंट है हमारे पास, कॉस्मेटिक भी है, इलेक्ट्रॉनिक भी है, गारमेंट भी है, ग्रोसरी है। आप किसकी सेल देखना चाह रहे हैं? आप देखना चाह रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक की, तो सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक में हमारा इतना सेल हुआ है, इतना पॉइंट क्लियर। अब यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट टर्म आ जाता है, ये सेल तो आप इंडिविजुअल दिखा रहे हो, टोटल सेल कितनी हुई है? मान लीजिए बिहार में ही इलेक्ट्रॉनिक की टोटल सेल कितनी हुई है वो तो हमने दिखाया नहीं, तो वो चीज भी हम अप्लाई करेंगे। कैसे? सबसे पहले तो हम इसका जो फिल्ट्रेशन है वो यहाँ से क्लियर करेंगे ऐसे, और इस पे भी क्लिक करके इसका भी फिल्टर कैंसिल कर देंगे। फिर हम आएंगे डेटा के नीचे, यहाँ पे आए और यहाँ पे आने के बाद हम इतने डेटा को मर्ज कर लेते हैं, यहाँ पे मतलब इतने एरिया को मर्ज कर लेते हैं, यहाँ सेलेक्ट करके इतने एरिया को मर्ज कर लेते हैं। हमने किया, सेलेक्ट करने के बाद आप दोनों को ऐसे सेलेक्ट करो और इस पे ऑल बॉर्डर अप्लाई कर दो। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ टोटल सेल्स, हमने क्या लिखा, टोटल सेल्स, और यहाँ पे आए और यहाँ पे हम टोटल सेल्स निकालेंगे। तो यहाँ पे एक फॉर्मूला हम डालेंगे सब टोटल। हमने सब टोटल किया, पूछ रहा सब टोटल में आपको क्या करना है, तो हमने किया नाइन, हमें सम करना है, जितनी भी सेल्स है उनका टोटल चाहिए हमें। तो हम यहाँ पे नाइन क्लिक कर सकते हैं या फिर इस पे अगर आप डबल टैप करोगे तो नाइन आ जाएगा। फिर आपको कोमा करना है, कोमा करने के बाद ये जो पूरी रेंज है इसको आप ऐसे सेलेक्ट कर लो, आप शॉर्टकट में भी अप्लाई कर सकते हो। ये करने के बाद ये किया और एंटर किया। अब आप में से कई लोग के माइंड में आ रहा होगा कि ये तो हम सिंपल सम के फॉर्मूले से भी कर सकते हैं, हमें सब टोटल लगाने की क्या जरूरत है। देखो अगर आप सम का फॉर्मूला लगाओगे तो जब आप इसमें फिल्टर अप्लाई करोगे तो ये डेटा चेंज नहीं होगा, इसी वजह से यहाँ पे सब टोटल यूज किया जाता है। कहने का मतलब अभी यहाँ पे क्या आ रहा है, three two four three triple zero ये आ रहा है। अभी अगर हम डेटा को यहाँ पे फिल्टर करें, जैसे मैंने बिहार सेलेक्ट किया तो देखो यहाँ पे नंबर चेंज हो गया, लेकिन अगर सम का फॉर्मूला लगाएंगे तो यहाँ पे इशू आएगा, इसी वजह से हम ये चीज करते हैं।
तो हम जैसे बात कर रहे थे कि हमारा स्टेट है बिहार और बिहार में हमने बोला कि इलेक्ट्रॉनिक की सेल देखना है, तो इलेक्ट्रॉनिक की टोटल सेल कितनी हुई हमारी, two double five triple zero, ये हमारी सेल हुई है। अब इसको थोड़ा और अच्छा बनाने के लिए आप इसको यहाँ पे अलाइनमेंट इसका राइट कर दो, ये बिल्कुल कॉर्नर में आ जाएगा। कलर इसका हम चेंज कर सकते हैं, यहाँ पे हमने ब्लैक ले लिया और इसका कलर हमने व्हाइट कर दिया। आप ऐसे कर सकते हो, येलो कर सकते हो, या जो भी कलर आप अप्लाई करना चाहो, जो आपको बेटर लगता है वो चीज आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो कुछ इस तरीके से। ये चीज हम यहाँ आते हैं और यहाँ पे भी अप्लाई कर देते हैं। हम कौन सा कलर बेटर रहेगा, हम ले लेते हैं ग्रीन कलर। तो हमने ये लिया, इस तरीके से आ गया। अब यहाँ पे हम फिल्ट्रेशन यहाँ पे कैंसिल करेंगे और मान लीजिए हमें रिपोर्ट देनी है मध्य प्रदेश की, तो हमने मध्य प्रदेश स्टेट को सिलेक्ट किया। यहाँ पे हमारे पास दो डिपार्टमेंट का टोटल आ रहा है, एक है गारमेंट, एक है कॉस्मेटिक। यहाँ पे भी आप देखो गारमेंट और कॉस्मेटिक शो कर रहा है। अब मान लो मैं यहाँ पे सिर्फ कॉस्मेटिक सेलेक्ट करूंगा तो कॉस्मेटिक, सिर्फ गारमेंट सेलेक्ट करूंगा तो गारमेंट, और मैंने फिल्टर को क्लियर किया तो दोनों का डेटा यहाँ पे आ गया। तो ये होता है सिंपल वे में रिपोर्ट को रिप्रेजेंट करना। सो आई होप कि दोस्तों सिंपल वे में डेटा को आपको कैसे रिप्रेजेंट करना है यूजिंग मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम, वो आपको क्लियर हो गया हो। अब दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट टर्म की, वो है ग्राफिकल रिपोर्ट में डेटा को रिप्रेजेंट करना। देखो जैसे हमारे पास यहाँ पे एक डेटा है, हमने यहाँ पे कुछ ईयर्स लिखे हुए हैं और यहाँ पे हमने कुछ डिपार्टमेंट्स है, ग्रोसरी, गारमेंट, इलेक्ट्रॉनिक। मान लीजिए हमारी कोई कंपनी है जो कि इन तीन डिपार्टमेंट में डील करती है। 2014 की बात करें तो इस डिपार्टमेंट में इसने इतना रेवेन्यू जनरेट किया, इस डिपार्टमेंट में इतना और इस डिपार्टमेंट में इतना, और 2020, 21 सबका डेटा हमारे पास है। इसी डेटा को मुझे बोर्ड मेंबर्स के सामने या फिर ग्रुप हेड्स के सामने एक ग्राफिकल व्यू में रिप्रेजेंट करना है, तो मैं कैसे करूंगा वो चीज अब हम समझेंगे। सबसे पहले तो आपको पूरे डेटा को सेलेक्ट करना है कुछ इस तरीके से, फिर आपको इंसर्ट में जाना है और पिवट टेबल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जब आप इस पे क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके से एक बॉक्स आ जाएगा जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो। इसके बाद यहाँ पे ध्यान रहे कि आपको न्यू वर्कशीट सेलेक्ट करना है और ओके करना है। पाइवट टेबल के बारे में आई होप कि आप सबको पता होगा। अब यहाँ पे देखो अलग अलग कॉलम्स आ गए आपके, एक ईयर का कॉलम है, ग्रोसरी, डिपार्टमेंट, इलेक्ट्रॉनिक। तो जो ईयर का कॉलम है इसको उठा के हम रख लेते हैं रो में, हमने यहाँ पे रो में रख लिया। ग्रोसरी को उठा के रखा हमने वैल्यूज में, गारमेंट को भी रखा वैल्यूज में और इलेक्ट्रॉनिक को भी रखा वैल्यूज में। अब इसके बाद यहाँ पे हमारा एक डेटा पैटर्न रेडी हो चुका है जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो। इसके बाद हमें करना क्या है, सबसे पहले तो यहाँ पे जो ग्रैंड टोटल आ रहा है इसको हटा देते हैं। यहीं पे डिजाइन में जाते हैं और ग्रैंड टोटल में जाके यहाँ पे हम कर देते हैं off four rows and column, हमने क्या ये हट जाएगा। इसके बाद आपको पूरे डेटा को ऐसे सेलेक्ट करना है, एनालाइज वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ पे ऊपर में आपको ऑप्शन मिलेगा पाइवट चार्ट का, इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको अलग अलग फॉर्मेट मिलते हैं अपने डेटा को ग्राफिकल व्यू में रिप्रेजेंट करने के लिए। हम यहाँ पे लाइन वाला फॉर्मेट लेते हैं और यहाँ पे हम कोई भी ऑप्शन आपको जो चाहिए आप उसे ओके कर सकते हो और ओके करोगे। अभी ओके किया तो देखो यहाँ पे आपका तीनों डेटा यहाँ पे आ जाएगा। हम यहाँ पे ग्रोसरी की बात करें तो ग्रोसरी शो हो रहा है यहाँ पे ब्लू लाइन से, गारमेंट की बात करें तो ऑरेंज और इलेक्ट्रॉनिक की बात करें तो ये। अब इस डेटा को थोड़ा सा यहाँ पे अट्रैक्टिव बना लेते हैं, डिजाइन में जाएंगे और हमने ये सेलेक्ट किया, कुछ इस तरीके से आपका डेटा यहाँ पे आ गया। आपके लाइन से आप इसको सेलेक्ट कर सकते हो, फॉर्मेट में जाके इसका भी कलर अगर आप चेंज करना चाहते हो तो वो यहाँ पे आप कर सकते हो कुछ इस तरीके से। इसके बाद जिसका कलर आपको चेंज करना है आप सेलेक्ट करो, शेप आउटलाइन में जाके इसका कलर जो भी आपको चेंज करना है आप यहाँ पे कर सकते हो। अब यहाँ पे आप नोटिस करो कि 2014 की अगर हम बात करें तो 2014 में जो हमारा गारमेंट है वो था इस पीक पे जो कि है 2। इसके बाद ये 2015 में ऊपर गया, 2016 में ऊपर, 2017 में ऊपर जाता है, लेकिन 2018 में डाउन हो जाता है। फिर 2019 में पीक लेता है, 2020 में पीक ले लेता है और फिर 2021 में और ज्यादा ऊपर। लेकिन उसी की जगह अगर हम बात करें, ये जो हमारा येलो लाइन है जो कि आप देख पा रहे हो इलेक्ट्रॉनिक का, ये था 8 के अप्रॉक्स में यहाँ पे। इसके बाद ये फिर ऊपर गया, फिर नीचे, फिर नीचे और फिर बहुत ज्यादा नीचे 2018 में। तो इस तरीके से आप एक ग्राफिकल व्यू में रिप्रेजेंट कर सकते हो। अब यहाँ पे देखो यही ग्राफिकल चार्ट अगर हमें चाहिए उस वाली शीट पे, कहाँ चाहिए, हमारे डेटा के पास, ये रहा हमारा डेटा, तो हम इसे वहां कैसे ले जाएंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको जाना है डिजाइन वाले ऑप्शन में, फिर यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है मूव चार्ट का, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखो ऑब्जेक्ट इन शीट 9 है, हमें कौन से पे ले जाना है, शीट 2 पे। हम यहाँ पे जाएंगे और शीट 2 क्लिक करेंगे और ओके कर देंगे और आपका जो डेटा है वो यहाँ पे आ जाएगा। इसे हटाते हैं और इस तरह से डेटा को आप ऑन स्क्रीन रख सकते हो बिल्कुल डेटा के साथ। सो आई होप कि आप इतना टर्म समझ गए होंगे कि अगर आपके डेटा को आपको ग्राफिकल व्यू में एज ए रिपोर्ट रिप्रेजेंट करना है तो आप कैसे करोगे। ये था बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल जो कि आप इस तरह से अप्लाई कर सकते हो। अब बात करते हैं उसी डेटा की जिस पे अभी हमने फिल्ट्रेशन अप्लाई किया था, जो कि ऑन स्क्रीन आपके सामने है। हम इस पर भी ग्राफिकल व्यू रिप्रेजेंट कर सकते हैं। कैसे? देखो सबसे पहले डेटा को सेलेक्ट किया, यहाँ गए इंसर्ट में और जैसा हमने किया था पाइवट टेबल पे गए और हमने ओके किया। ओके करने के बाद जो जो फील्ड में हमें कंपैरिजन शो करना है, जैसे मान लो ये है हमारा स्टेट, डिपार्टमेंट और सेल्स, ये आ गया। हमने ये तीन चीजें रखी हुई है बेसिकली। और ये रखने के बाद सिंपल आपको पाइवट चार्ट पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद जो भी फॉर्मेट आपको अच्छा लग रहा है, जैसे मान लो वही लाइन वाला ही ले लेते हैं हम, समझने में आसानी होगी। हमने ये ले लिया और ओके किया और ओके करने के बाद देखो इस तरीके के फॉर्मेट में आपका आ गया। हम यहाँ डिजाइन में जाते हैं, जो भी आपको डिजाइन अच्छा लग रहा है, जैसे ये अच्छा लग रहा है या फिर ये लग रहा है, जो भी आपको बेटर लग रहा है आप वो यहाँ पे रख सकते हो। तो फिलहाल के लिए हम ये सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद हम यहाँ मूव चार्ट में जाएंगे और इसे हम रख देते हैं शीट 7 पे, जहाँ पे हमारा डेटा है। हमने किया और ओके कर दिया। देखो ये यहाँ पे आ गया। अब आने के बाद हम इसमें चीजें अप्लाई करेंगे तो ये रहा मेरा डेटा और ये है यहाँ पे चार्ट। अब मान लो कि इसमें सबका डेटा मिक्सअप हो गया आ रहा है, कॉस्मेटिक, इलेक्ट्रॉनिक, गारमेंट। हम यहाँ इंसर्ट स्लाइसर पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद किसमें हमें डिफरेंस देखना है, हमें देखना है स्टेट और डिपार्टमेंट में। हमने सेलेक्ट किया और ओके किया। ओके करने के बाद इसको आप कहीं पे भी रख लो साइड में, जहां पे आपको बेटर लग रहा हो। जैसे मैं इसे छोटा कर लेता हूँ और इसको हम यहाँ ऊपर रख लेते हैं और इसे भी हम छोटा कर लेते हैं, इसको ऊपर रख लेते हैं कुछ इस तरीके से। जितने की हमें रिक्वायरमेंट है हम उतने ब्लॉक में ही इसे रखेंगे इस तरह से। अब यहाँ पे देखो, अब हम फिल्ट्रेशन अप्लाई करते हैं। जैसे मुझे सिर्फ बिहार का एनालिटिक्स समझना है तो मैं यहाँ पे ग्रुप हेड्स को समझा रहा हूँ। ये बिहार पे हमने क्लिक किया कि कॉस्मेटिक में हमारा मार्केट बहुत डाउन रहा, इलेक्ट्रॉनिक में थोड़ा सा ऊपर रहा, गारमेंट में बिल्कुल ही नीचे, और सबसे ज्यादा जो अर्निंग करी है वो ग्रोसरी में। इसी तरीके से अगर हम मध्य प्रदेश की बात करें तो यहाँ पे दो ही चीजों में हमने अर्निंग करी है, एक कॉस्मेटिक में और गारमेंट में, जिसमें गारमेंट ऊपर है, कॉस्मेटिक नीचे है। फिर हम आ जाते हैं उत्तर प्रदेश में, तो उत्तर प्रदेश में भी सेम है। और दिल्ली की अगर हम बात करें तो दिल्ली में हमारा कॉस्मेटिक ऊपर रहा है, इलेक्ट्रॉनिक बिल्कुल डाउन रहा है, कुछ इस एवरेज अमाउंट में जो कि यहाँ पे आपको शो हो रहा है। तो इस तरीके से आप बिना ग्राफिकल फॉर्मेट और ग्राफिकल फॉर्मेट के साथ रिपोर्ट को रिप्रेजेंट कर सकते हैं in front of senior supervisor, group heads, meeting heads जो भी हैं उनके सामने आप डेटा को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। सो आई होप कि दोस्तों एमआईएस क्या है और कैसे वर्क करता है वो आपको क्लियर हुआ हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोग के बीच में शेयर करें और साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.